मॉक टेस्ट में तीन बातें हैं। अब वक्त आ गया है फुल लेंथ टेस्ट देने का कि पेपर को अटेम्प्ट करने की वेरियस स्ट्रेटेजी क्या होती है, टेस्ट को एनालाइज करने का प्रॉपर मेथोडोलॉजी क्या होता है, रिवीजन करने का सबसे अच्छा तरीका, प्रैक्टिस के लिए बेस्ट मटेरियल। 50 हाई क्वालिटी का मतलब आसान नहीं बेटा। टाइम मैनेजमेंट कहां से करें, मास्टर रिसोर्स बताने वाला हूं, गेम चेंज हो जाने वाला आपका। भाई सभी को पता है कि मॉक टेस्ट में तीन बातें हैं। एक तो रेगुलरली एवरी डे बच्चों मेक श्योर कि चैप्टर वाइज टेस्ट आपको जरूर देना है। एक चैप्टर वाइज टेस्ट तो मिनिमम दीजिए, अगर सिलेबस अच्छा कंप्लीट है तो तीन एक एक घंटे के तीन चैप्टर वाइज टेस्ट दीजिए। अपार्ट फ्रॉम that अब वक्त आ गया है फुल लेंथ टेस्ट देने का। कई बच्चे सोच रहे होंगे कि सर सिलेबस कंप्लीट नहीं है मेरा, ये प्रॉब्लम है। अरे भाई ऐसे तो सिलेबस कंप्लीट तेरा एंड तक नहीं होने वाला, फिर क्या करेगा, लास्ट में फैल जाएगा। तो इसीलिए mock test, full length mock test as soon as possible दीजिए। मेरा रिकमेंडेशन है कि पार्ट टेस्ट और क्यूमुलेटिव टेस्ट का भी देने का अभी ज्यादा रोल है नहीं, इतना समय हमारे पास है नहीं। तो जितना भी सिलेबस हुआ है every week full length test देना शुरू करो। मॉक टेस्ट बिना एनालाइज किए is like बीमारी का इलाज ही नहीं हुआ भाई, समझ रहे हो। तो बीमारी का इलाज तभी होगा जब आप प्रॉपर एनालाइज करोगे कि सिली मिस्टेक कहाँ हो रही है, परेशानी कहाँ हो रही है। तो उसके लिए टेस्ट एनालिसिस का यूज करें। बच्चों टेस्ट एनालिसिस के लिए हमने एक टूल बनाया है जिसका नाम है टेस्ट एनालिसिस टूल, और ये जो पर्टिकुलर टूल है हमने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, तो वहां से आप उसको प्रिंट कर लीजिएगा और हर टेस्ट का आप प्रॉपर एनालिसिस उसकी हेल्प से कर सकते हैं बच्चों। उसके अलावा जो एओटीएस है, एटीपी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, उसके अंदर मैं मेंटरशिप सेशन आपका लेता ही हूं और वहां पे आप मुझसे गाइडेंस ले सकते हैं regarding anything related to mock test. अब बच्चों इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट बात आती है। अच्छा एक चीज मैं और बताना चाहता हूं, मॉक टेस्ट से रिलेटेड डिटेल्ड में एक स्ट्रैटेजी वीडियो आ चुका है, तो अगर डिटेल में मॉक टेस्ट से रिलेटेड आपको सब कुछ जानना है कि पेपर को अटेम्प्ट करने की वेरियस स्ट्रैटेजी क्या होती है, टेस्ट को एनालाइज करने का प्रॉपर मेथडोलॉजी क्या होता है और कई सारी ऐसी टेक्निक्स उसमें मैंने बता रखी हैं, तो अगेन उस वीडियो को आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं रिवीजन करने का सबसे अच्छा तरीका और प्रैक्टिस के लिए बेस्ट मटेरियल, यानी अब गेम है रिवीजन का एंड प्रैक्टिस का। बच्चों रिवीजन का सबसे अच्छा तरीका पता है क्या होता है? या तो आप शॉर्ट नोट्स बना लो अपने क्लास नोट्स के थ्रू, उसके थ्रू रिवाइज कर सकते हो, यानी की पॉइंट्स को लिख लिख कर देखोगे तो पहला फेज रिवीजन का बहुत अच्छा हो जाएगा। अगर इतना समय नहीं है तो हम की पॉइंट्स को हाईलाइट करके भी रिवाइज कर सकते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट तरीका यह है कि सिर्फ थ्योरी में फंसा नहीं रहना है, फास्ट रीडिंग करके अपने को प्रैक्टिस पे जाना है। प्रैक्टिस में जहां पे फंसोगे उसके लिए नोट्स को रिवाइज करना है या रेफरेंस बुक्स को रिवाइज करना है, यानी एक्सक्लूसिवली रिवीजन करने का समय निकालने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि सर मैं आज रिवाइज करूंगा, अरे भाई वो बच्चे सिर्फ रिवाइज करते रहते हैं, थ्योरी करते रहते हैं और प्रैक्टिस नहीं करते हैं। मैं कह रहा हूं प्रैक्टिस करिए, उसके थ्रू रिवाइज करिए, है ना। और प्रैक्टिस करने से पहले नोट्स को एक बार गो थ्रू कर लीजिए ताकि की कंसेप्ट की पॉइंट्स तो पता है, ताकि क्वेश्चन अटेम्प्ट तो कर पाओ, लेकिन जहां जहां स्टक हो जाओ उसमें आप रिवीजन कर लीजिए, उस चीज का रिवीजन कर लीजिए। ये बहुत ही अमेजिंग इफेक्टिव तरीका है। इसमें मैं आपको सभी को बताना चाहता हूं कि यहाँ पे अब क्या कहाँ पे फोकस करोगे, कौन सा प्रैक्टिस मैटर पे फोकस करना है। इसके लिए सभी जानते हैं कि लास्ट पांच साल के पीवाईक्यू बहुत अच्छा रिसोर्स है। उसके अलावा जेईई एडवांस्ड के जो सिंगल करेक्ट क्वेश्चन है बहुत अच्छा रिसोर्स है।
क्लास के क्वेश्चंस, कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, वो बहुत अच्छा रिसोर्स है, इसी से काम हो जाएगा। वैसे मैं आपका कई बच्चे पूछते हैं सर इससे काम हो जाएगा, हो जाएगा, इससे काम हो जाएगा। लेकिन अगर उससे भी आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता है तो फिर आप कोचिंग के मटेरियल पे भी फोकस कर सकते हो। कोचिंग के मटेरियल में बहुत सारी चीज़ें दी जाती हैं, सर मॉड्यूल भी है, ये भी है, वो भी है। यहाँ पे बच्चे ब्लंडर करते हैं, पीवाईक्यू सॉल्व नहीं कर रहे होते, कोचिंग मटेरियल में लगे होते हैं। बेटा सारा कुछ कर नहीं पाओगे, इतना समय हमारे पास होता नहीं। आज के समय में मटेरियल इतना अवेलेबल है, बुक्स अवेलेबल है, मॉक टेस्ट है, इतने सारे कोचिंग का मटेरियल है। मटेरियल से हम इतना बॉम्बार्डेड है कि फंस जाते हैं, दब जाते हैं उसके नीचे। तो इसलिए मैंने बोला कि इससे काम हो जाएगा बच्चों, बहुत अच्छे से हो जाएगा। कोचिंग का भी उतना ही मटेरियल करें जिससे आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए। जैसे कि नॉर्मली मैं कोचिंग में रिकमेंड करता हूँ कि डीपीपीज कर लो, पूरा मॉड्यूल ढंग से कंप्लीट कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता, या मॉड्यूल के कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिए। जो आप में से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनने ऑलरेडी सब कुछ कर रखा है तो वो मॉड्यूल के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करें। ओवरऑल गेम ऐसा है कि focus on the quality rather than just quantity. Every day अगर आपने 50 से 60 हाई क्वालिटी क्वेश्चंस किए ना, आपका गेम चेंज हो जाने वाला है। सभी कमेंट सेक्शन में लिखना I will do at least 50 high quality questions. 50 high quality का मतलब आसान नहीं है बेटा, समझ रहे हो? ऐसे तो 100-150 क्वेश्चन कर सकते हो आप, लेकिन 40 से 50 अगर हाई क्वालिटी अच्छे क्वेश्चन जो आपके कंफर्ट जोन से हिलाते हैं, और कुछ मीडियम लेवल के क्वेश्चंस भी कर लो, medium plus high quality, game change हो जाने वाला आपका। अभी से लेके एग्जाम तक लगभग 3000 क्वेश्चन कर सकते हो आप हाई क्वालिटी, और 3000 हाई क्वालिटी क्वेश्चन अगर तुमने कर लिए तो तुम्हें कोई रोक ही नहीं सकता बच्चों, कोई भी नहीं रोक सकता। समझ रहे हो आप सभी? तो रिवीजन प्रैक्टिस में इस चीज का ध्यान रखिएगा सभी के सभी। अब बात आती है regarding time management. Time management कहां से करें, कैसे करें, क्या होगा? तो बच्चों टाइम मैनेजमेंट के लिए ओवरऑल एक डिटेल्ड वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं। टाइम टेबल शायद आप में से काफी बच्चों ने देखा होगा, उस रूटीन को फॉलो करिएगा, वो बहुत हेल्पफुल होगा। फंडामेंटली उसमें पूरे दिन को हम लोगों ने 7 से 8 सेशंस में डिवाइड किया है, जो 1.5 से 2 घंटे के सेशन रहेंगे, और उन सेशंस में आप डिवाइड करके हाई प्रोडक्टिविटी लेके आओगे, बीच बीच में ब्रेक लोगे, एंड ओवरऑल हाई कॉन्फिडेंस के लिए जो जो एक्टिविटी मैंने बताई उसको फॉलो करोगे तो काम हो जाएगा। जो जो बच्चे वीडियो में इस समय तक बैठे हैं, इसका मतलब बच्चों आप सभी हाई फोकस्ड हाई इंटेंसिटी बच्चे हैं, आप सब बहुत अच्छा करने वाले रियल एग्जाम में। अब आप सभी के लिए बच्चों मैं मास्टर रिसोर्स बताने वाला हूं। ये मास्टर रिसोर्स है बच्चों AOTS, that is ATP online test series. As per the revise syllabus बच्चों हमने इसको अपडेट कर दिया है। बहुत ही इंडिया की most relevant and comprehensive test series है बच्चों, जिसके अंदर बहुत सारे आपको कस्टम प्रैक्टिस टेस्ट मिलते हैं, चैप्टर वाइज टेस्ट भी आपको यहीं मिल जाएंगे, आपको फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएंगे, पेपर्स को आप री अटेम्प्ट भी कर सकते हैं, वो फीचर भी अवेलेबल है। प्रीवियस ईयर पेपर्स को भी आप इसमें एज अ टेस्ट दे सकते हैं। उसके अलावा बच्चों मंथली मेंटरशिप सेशन भी आपका इसमें मैं लेने वाला हूं, जिसमें आप वन ऑन वन गाइडेंस भी मुझसे ले सकते हैं बच्चों। अगर इसमें आप एनरोल करना चाहते हैं, आप सभी इसमें तुरंत एनरोल करें। इसमें एनरोल करने के लिए आप सभी को क्या करना है मैं आप सभी को बता देता हूं। एनरोल करने के लिए बच्चों हमारी ऐप को डाउनलोड करें, ऐप पे लॉगिन करें या वेबसाइट पे लॉगिन करें। लॉगिन करके go to the star batches section, star batches section में विजिट AOTS, यहाँ पे AOTS में आप जाएंगे and from there you can enrol. Okay बच्चों, सो होपिंग दैट ये पर्टिकुलर AOTS, ये मास्टर रिसोर्स आपके रिवीजन एंड प्रैक्टिस में आपको बहुत बहुत हेल्प करेगा। आज ही इसका फायदा उठाएं और अपनी प्रैक्टिस शुरू करें बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में। Bye bye, take care and keep preparing well. Love you all.